दोस्तों आज के वीडियो में अपन बात करेंगे नो Dues क्या होता है, नो Dues बैंक आपको कब व कैसे देता है, वहीं आपके लिए नो Dues कितना इंपॉर्टेंट होता है, साथ ही बैंक से नो Dues प्राप्त करने का क्या कंप्लीट प्रोसेस होता है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी लोगों से हमारी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही अच्छी खासी ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तब आपको हमारे दूसरे YouTube channel A to Z tech information को जरूर सब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि मैं आपको उस चैनल पर ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड टिप्स के वीडियो देता रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि नो Dues क्या होता है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, जब भी आप बैंक से कोई भी लोन लेते हैं और जब आप उस लोन को पूरा अदा कर देते हैं, यानी आपके ऊपर कोई भी बैंक की उधारी नहीं रह जाती है, यानी आप अपना एक एक पैसे बैंक में जमा कर देते हैं, तब बैंक से आपको एक कागज मिलता है जिसे नो Dues कहा जाता है। तो वो यह प्रमाणित करता है कि आपके ऊपर अब बैंक का कोई भी पैसा बकाया नहीं, उसे ही नो Dues कहा जाता है। बैंक से नो Dues मिल जाने का मतलब होता है कि अब आपके ऊपर बैंक का एक भी पैसा बकाया नहीं है। जैसे कि दोस्तों आप सब लोगों ने आज से चार दिन पहले एक देखा होगा, एसबीआई का मामला था गुजरात का, बहुत ही वायरल हो रहा था। उसमें एक किसान के ऊपर बैंक के अभी भी इकतीस पैसे बकाया थे और वो किसान बैंक से नो Dues यानी discharge Cirtificate मांग रहा था। ऐसे में बैंक उसे नो Dues नहीं दे रहा था, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका था किसान, और किसान भी अपने वो इकतीस पैसे जमा नहीं कर रहा था। ऐसे में वो कोर्ट चला जाता था और कोर्ट के आदेश के बाद उसे नो Dues दिया गया। तो दोस्तों एक मामला बहुत ही वायरल हुआ, पूरे देश में खबर को छापा गया न्यूज़पेपर में और सभी लोगों ने पढ़ा। तो दोस्तों नो Dues का मतलब ये होता है कि जब भी आपके ऊपर एक भी पैसा बकाया नहीं रह जाता है तभी बैंक आपको नो Dues जारी करता है। वहीं दोस्तों अगर आपने लोन लेते समय कोई भी अपनी प्रॉपर्टी बंधक की है लोन के बिहाफ में, तब दोस्तों आपको उस प्रॉपर्टी को बंधक मुक्त कराने के लिए आपको एक discharge Cirtificate भी लेना होता है बैंक से। दोस्तों उस discharge Cirtificate आपको बैंक तब देता है जब आप अपना पूरा लोन अदा कर देंगे। आपका भी एक एक पैसा जब जमा कर देंगे आप बैंक का जो भी आपके ऊपर उधारी था, जब आप वो जमा कर देंगे तब बैंक आपको discharge Cirtificate देता है। उस discharge Cirtificate को आपको कैसे प्राप्त करना है उसका प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों जब आप अपना लोन बंद कर देते हैं उसके बाद आपको अपने नज़दीकी तहसील जाना होता है या कचहरी जाना होता है। वहाँ से आपको दो सौ बीस रुपये के स्टैंप लाने होते हैं बैंक के नाम, या फिर आप अपने नाम भी ले सकते हैं। उन स्टैंप को ला करके आपको बैंक में देना होता है। बैंक उन स्टैंप पर लिख देता है कि अब आपकी कोई भी उधारी हमारे ऊपर नहीं है, यानी आपका कुछ भी मेरे पास उधार नहीं है, आपने अपना पूरा पैसा मेरा जमा कर दिया है। साथ ही बैंक अपना एक लेटर पैड लगा देता है। उस लेटर पैड में बैंक लिख देता है कि अब मेरा एक भी पैसा आपके ऊपर उधारी नहीं है, आपकी जो भी प्रॉपर्टी मेरे पास बंधक है अब मैं उसे बंधक मुक्त करने के लिए तहसील व रजिस्ट्रार ऑफिस को निर्देशित करता हूं कि अब ये आते हैं बंधक मुक्त कराने, तो वो बंधक मुक्त करा सकते हैं, बैंक का कोई भी पैसा आपके पास बकाया नहीं है। उसमें एक आपका discharge फॉर्म भी लगाना होता है, वो बैंक discharge फॉर्म लगा करके दो कॉपी बना करके आपको दे देता है। ये प्रक्रिया दो दिन की भी हो सकती है, तीन दिन की भी हो सकती है। अगर बैंक में स्टाफ उपलब्ध होगा तो आपको सेम डे भी मिल सकता है, जिस दिन आप स्टाम्प ला करके बैंक को देंगे। वो लिख करके आपको दो कॉपी बना करके दे देते हैं। ये दो कॉपी आपको ले जानी है, एक कॉपी आपको रजिस्ट्रार ऑफिस में देनी है, दूसरी कॉपी आपको तहसील ऑफिस में दे देना है।
तो एक आपका बंधक होता है रजिस्ट्रार ऑफिस में, वो बंधक मुक्त वहाँ से हो जाएगा, और दूसरा बंधक होता है आपका तहसील में, वहाँ पर भी आपके इंतखाब पर एक आदेश चढ़ा होता है कि फला ज़मीन इतने लोन के एवज में आपकी बंधक है। मान लीजिए जैसे आप केसीसी लोन लेते हैं या फिर होम लोन लेते हैं, उस दशा में आपका या तो होम है यानी घर है या प्लाट है या फिर आपकी ज़मीन है, ये बंधक हो जाते हैं। तब इन्हें बंधक मुक्त कराने के लिए आपको इस प्रक्रिया को फॉलो करना होता है। और जैसे ही आप ये एक एक कॉपी आप तहसील और रजिस्ट्रार ऑफिस में दे देते हैं, आप स्वयं भी करा सकते हैं या आप किसी एडवोकेट के माध्यम से तीन से चार सौ रुपये का चार्ज दे करके आप वहाँ से भी बंधक मुक्त करा सकते हैं। इसमें आपको दो से तीन दिन का समय भी लग सकता है, तीन से चार दिन का समय लग जाता है टोटल बंधक मुक्त होने में, और चार दिन के बाद आपका बंधक मुक्त होकर के आपको मिल जाता है। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को पूरी जानकारी दे दी है कि नो ड्यूज और discharge आपको बैंक से कब मिलता है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है। वहीं दोस्तों अगर आप अपने लोन को बंद कर देते हैं और आप अपनी प्रॉपर्टी को बंधक मुक्त नहीं कराते हैं, तब आपको भविष्य में कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए आपको चाहिए कि जैसे ही आप अपना लोन बंद करें उसके तुरंत बाद आपको अपनी प्रॉपर्टी को भी बंधक मुक्त करवा लेना है, ताकि भविष्य में आपको किसी प्रकार की समस्या ना हो। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा जानकारी आपको कैसी लगी। अगर जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि यह बिल्कुल ही फ्री है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।